नमस्कार दोस्तों, आइए जानते हैं ज्वालामुखी विस्फोट खतरनाक क्यों है। एक बड़ा ज्वालामुखी विस्फोट हवा में उड़ने वाले पत्थरों को हवा में भेज सकता है। ज्वालामुखी बम कहे जाने वाले यह शिलाखंड बहुत बड़े होते हैं। जब ज्वालामुखी फटते हैं तो लावा, ट्रेफा, राख और गैसों सहित विभिन्न प्रकार की गर्म सामग्री भेजते हैं। भाप और सल्फोरस गैसें भी निकलती है और बेहद खतरनाक हो सकती है। टेफ्रा में पायरोक्लास्ट मतलब ठोस लावा और ज्वालामुखी बम शामिल है। पायरोक्लास्ट ज्वालामुखी चट्टानों के बड़े टुकड़े हैं। वे आमतौर पर शून्य दशमलव तीन से लेकर एक मीटर के पार होते हैं। बड़े विस्फोट एक टन या उससे अधिक वजन वाले पायरोक्लास्ट को जेट विमान की गति से हवा में उड़ा सकते हैं। तक के एक सबसे बड़े विस्फोटों में से एक येलोस्टोन, जो यूएस में 2.2 मिलियन वर्ष पहले हुआ था, इसने इतना मैग्मा डाला था कि आधा डजन माउंट फिजियम का निर्माण हो गया था। दोस्तों, अब जानते हैं कि पहाड़ों के अंदर लावा कैसे तैयार होता है। पृथ्वी में पपड़ी में उच्च दबाव मैग्मा को टेक्टोनिक प्लेटों के दरारों में धकेलता है, जब तक कि यह जमीनी स्तर से ऊपर न निकल जाए। जब मैग्मा सतह पर पहुंचता है तो उसे लावा कहते हैं। जैसे ही लावा ठंडा होता है और ज्वालामुखी चट्टान में कठोर हो जाता है, यह लावा की एक ठोस पर्वत बनाता है। ज्वालामुखी भी पनडुब्बी ज्वालामुखियों के रूप में पानी के भीतर पाए जा सकते हैं, क्योंकि लावा तुरंत ठंडे पानी में संपर्क में आ जाता है, इसलिए पानी के भीतर विस्फोट अक्सर होने पर किसी का ध्यान नहीं जाता है। यदि इन ज्वालामुखियों का शीर्ष पानी की सतह के करीब आता है तो भाप और मलबे को समुद्र के ऊपर फेंका जाना संभव है। एक मिलियन से अधिक पनडुब्बी ज्वालामुखी होने का अनुमान है। बड़े लोगों में पानी के ऊपर बढ़ने और द्वीप बनने की क्षमता होती है। दोस्तों, अब बढ़ते हैं हमारे वीडियो के आखिरी फैक्ट की तरफ। 8 मई 1902 को मार्टिनिक के माउंट पेली में ज्वालामुखी विस्फोट हुआ था। पास के शहर सेंट पियरे में उनतीस हजार लोगों की आबादी थी। दो को छोड़कर कुछ ही मिनटों में गैस, राख और भस्म की तेज प्रवाह की वजह से सबकी मौत हो गई थी। तो दोस्तों, ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स और वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you and take care.